देश भर्मा लोकडाउन मा फसायला परप्रांतियों ने तिमना वतन मुकलवा माटे सरकार कारियशील बनी छे जामनागर मा पन विविद राज्यों ना परप्रांतियों रहे छे तिमने तिमना वतन मुकलवा माटे स्थानिक एले के जामनागर जिलाव वाहिवटी तंत्र शक्रिय धहिऊ छे जामनगर जिला कलेक्टर है आंगे एक विडियो संदेश चाहर करी हो जए बाईयों मैं रविशंकर कलेक्टर जिला मेजिस्टेट जामनगर आप सभी को ये विदित है कि लोगडाउन की अवधी जो है वो 17 मई तक के लिए बढ़ा दी गई गई है इस अवधी के दर्मियान में बहुत सारे मित्र ऐसे होंगे जो अपने अपने घर जाना चाहते होंगे जिनका घर जामनगर और गुजरात से बाहर है वैसे लोगों के लिए मैं आप से एक विंति करता हूँ कि यह एक हम सर्वे कर रहे हैं जिसमें आपको कुछ विगत है जो आपको देनी होंगी जैसे कि अवेदक जो है उनका नाम अवेदक अभी किस जिले में है किस तहसील में है आपका मोबाइल नंबर आप किस राज्य में जाना चाहते है उस राज्य के किस जिले में जाना चाहते है अगर आप खुद के अपनी गाड़ी से जाना चाहते हैं तो आपकी गाड़ी का नंबर और किस रूट से आप जाना चाहते हैं और आपकी एक्षा रिटन आने की है या नहीं और जिस गाड़ी में आप जाना चाहते हैं उसकी छमता कितनी है और आपके साथ और भी कितने वयस्क और कितने बच्चे साथ में ट्रेवल करेंगे या सूचना जो है या आपको मुझे अगर आपके पास WhatsApp नंबर हो तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं मेरा नंबर है 6352691931 फिर से मैं repeat करता हूँ 6352691931 उसी तरह 6352691932 और इस तरह नो तीन तीन इस तरह करके तीन नंबर है या आप मुझे इमेल कर सकते हैं gohome.jam at gmail.com once again I repeat gohome.jam at gmail.com अगर आपके पास इमेल करने की सुविदा नहीं है या WhatsApp करने की सुविदा नहीं है तो भी आप किसी भी कागज पर यह information लिख करके आप तयार रखे और हमें call करें suny 288 जो यहां का जामनेगर का STD code है 2541960 फिर से मैं आप पर repeat करता हूँ 2541960 इस नंबर पर हमारा operator आपके पास से जो भी विगत होगी वह ले करके और आपको घर पहुचाने के लिए मदद करेंगे यह जो information है यह आपको एक सादे से कागज में लिख करके आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं या मुझे लिखवा सकते हैं आप इन त्री information के साथ आप तेया रही है घबराएं नहीं जामनगर में एक भी positive case नहीं है कोरोना की आप बिल्कुल safe हो जामनगर में इसलिए आप घबरा करके कोई निर्णे ऐसा न ले गर्मी बहुत है आप ऐसे परिस्तिती में अगर आप बाहर जाएंगे तो लू लगने की भी आपको एक आशंका है छोटे-छोटे बच्चे को ले करके अभी घर से न निकले और ये lockdown period तक आप घर में रहें ऐसी है मैं आप सबसे बिंती करता हूँ बहुत ही जल्दी जामनगर जिल्ले में उद्योग और खेती बाड़ी की जो काम है ये सभी सामान्य होने वाली है इसलिए अभी आप अगर जाओगे तो सायद आपको फिर से return आने में आपको तकलीफ हो सकती है या आप जिस विस्तार में आप जा रहे हो हो सकता है कि वहाँ पर आगर कोरोना का संक्रमन हो तो आपको फिर से तकलीफ हो सकती है इसलिए फिर भी मैं आपसे एक विंति करता हूँ कि बस अब 17 माई तक की ही बात है 17 माई तक आप जामनगर में रहें सुरक्षित रहें और जल्दी ही रोजगार धंदा जो भी है यह हम सुरू करने वाले हैं इसलिए आपको कोई सी भी तरह की परेशानी नहीं होगे दन्यवाद